हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। और अगर पहले से ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बनाएँगे गाजर का हलवा, बिल्कुल सादे तरीके से और जल्दी बनने वाला, बिना मावे के। तो ये मैंने गाजर लिए दो किलो, इनको मैंने धुल के साफ़ कर लिया है। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। कद्दूकस करके एक बड़े बर्तन में कद्दूकस कर लिया है मैंने इसको। ये कद्दूकस हैं सारी गाजरें, दो किलो को मैंने कद्दूकस किया हुआ है और ये मैंने कढ़ाई में रख दिया है इसको। आज हम बिल्कुल सादे तरीके से बनाएँगे। अगर घर पे खोया नहीं है, मावा नहीं है या ड्राई फ्रूट नहीं है तो हम इसको सादे तरीके से भी बना सकते हैं। तो आज मैं वही आपको दिखाने वाली हूँ। तो ये मैंने दो किलो गाजर को कस लिया है और ये मैंने दूध लिया है, ये भी दो किलो दूध है, दो लीटर दूध लिया है, दो किलो गाजर लिए हैं। तो ये मैंने कढ़ाई में रख दिया है सबको, नहीं मतलब गाजर को इसी में ये दूध डाल देंगे और गैस को मैंने चला दिया है। इसमें ये सारा दूध डालते हुए इसको हम चलाते रहेंगे, धीरे धीरे चलाते रहेंगे ताकि बाहर ना निकले। ये मैंने इसमें दूध डाल दिया है, ये दो लीटर दूध है दो किलो गाजर में। इसको हम तब तक चलाते रहेंगे तब तक इसमें दूध सारा ख़त्म ना हो जाए, सोख ना जाए सारा। इसमें धीरे धीरे चलाते हुए ये जितना हम इसको ज़्यादा चलाएंगे ये उतनी ही जल्दी बनेगा, और अगर छोड़ देते हैं तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। हम इसको ऐसे ही धीरे धीरे चलाते रहेंगे और ये बन जाएगा। इसी में ये गाजर तैयार हो जाएंगी और इनके अंदर भी दूध जाएगा तो इसका टेस्ट अच्छा लगता है, अच्छा बनता है। और खोए वाले में क्या है कि गाजर को पका के हम बाद में खोया डालते हैं, मावा डालते हैं मतलब, तो वो उसमें अंदर तक दूध नहीं जाता है तो उसका टेस्ट अलग रहता है। इस तरह बनाएंगे तो अच्छा बनता है। इसको हम ऐसे ही चलाते रहेंगे और इसको दूध हमारा सारा फूक जाना चाहिए, इसमें दूध सारा फूक जाएगा तब तक हम इसको ऐसे ही चलाएंगे। तो फुल जब पास में खड़े रहेंगे तो इसे फुल गैस पे बनाना है, और अगर इसके पास से हटना है तो गैस कम कर देनी है, नहीं तो नीचे लग जाता है कढ़ाई में। इसको चलाते रहेंगे और खोया हमारा इसी में ही निकलता रहेगा। खोया निकालने का झंझट नहीं है, दूध और गाजर हमारी एक साथ पक जाती हैं इसी में। ये मैंने एक किलो चीनी लिया, दो किलो गाजर, दो किलो दूध, एक किलो मैंने इसमें चीनी ली है। इसको हम इसमें डाल देते हैं।
दूध हमारा सूख चुका है सारा। जब दूध सारा सूख जाए तब हमें इसमें चीनी डालनी है। और अगर चीनी पहले डाल देंगे तो पानी ज़्यादा हो जाएगा, चीनी का भी हो जाएगा, बाकी दूध भी रहेगा तो उसमें फिर से टाइम लगेगा ज़्यादा पकाने में। अब हम इसको धीरे धीरे चलाएँगे तो अभी फिर फिर से इसमें पानी आ जाएगा। इसको ऐसे ही सुखाते रहना है और चलाते रहना है। जितना जल्दी चल, जितना ज़्यादा चलाएँगे उतना जल्दी हमारा हलवा बन के तैयार होगा। तो इसको चलाते रहिए। फिर से पानी आ हो गया। तो इसको चलाते रहेंगे। देखिए, इसमें फिर से पानी आ गया है। अब हमें इसको भी सुखाना है। जिस तरह दूध सुखाया था उसी तरह हमें ये पानी भी सुखाना है। और इसको चीनी के पानी को सुखाने का सबसे आसान तरीका है कि हम चारों तरफ़ कर दें गाजर को और बीच में जगह बना लें और इसमें से ऐसे चमचे से लेके इसे बार बार किनारे पे डालते रहें ताकि ये जल्दी फूक जाता है फिर पानी। इसी तरह हम इसको करते रहेंगे और बीच बीच में सारे को एक साथ भी हम चलाएँगे और फिर से इसमें बीच में जगह बना लेंगे और इसको पानी को इसी तरह हम डालते रहेंगे चारों तरफ़ ताकि चीनी का पानी सारे गाजर में जाए और फूके भी जल्दी। तो इसी तरह जल्दी फूकता है पानी। तो ये हमने पानी इसका सारा फूक चुका है, सूख चुका है इसमें। ये हम इसमें अगर ड्राई फ्रूट नहीं है घर पे तो हम इसमें केवल नारियल कस के उससे भी काम चला सकते हैं। तो मैं इसमें कसा हुआ नारियल, मैंने नारियल को कस के रख लिया था। इसको चलाते चलाते नारियल कस लिया था, ये मैंने इसमें डाल दिया है। डाल के इसको अच्छे से मैश कर देंगे। इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। कितना भी डाल सकते हैं, ज़्यादा भी डाल सकते हैं, और अगर नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं भी डालें। और चीनी भी अगर आपको कम पसंद है तो इसमें कम डाल सकते हैं, मगर मैंने नाप से एक किलो ही डाली है। तो इसमें घी को अच्छे से चला देते हैं ताकि मैश हो जाए, मिक्स हो जाएगा इसी में। तो उसका ये हलवा बन बिल्कुल आसान और बिल्कुल सादा हलवा बन के तैयार है। बनाइए और खाइए। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएँ कैसा बना। देखने के लिए थैंक यू.